आज हम मूंग का सालन बना देखो यह मूंग है कल हमने भिगायत है उसको और ऐसे रूट निकल के आये देखो अभी इसको पाता हैंगे बहुत टेश्टी लगता ही यह देखो यह एक प्याली भर के मूंग है पाव किलो तक यह मूंग है यह एक चमच कश्मीरी लाल मिर्ची पड़था घाजट यह, कमकलि का मूंग है यह एक चमच थे लसन का पेज है कि तुटा भुना जीरा एक चमच हाज़ी है गरम मसाला एक चमच है दनीज़ी एक चमच है और हुग चार कांदे चॉपकर के लियु और हुग चार टमाटे की प्यूरी बनाई उसके अंदर हरी मिर्ची दानी BU दो चमच कुकर में तेल डालेंगे अब ये कांदा डालेंगे उसके अंदर फिर नम्मक डालेंगे और इसको पोलने देंगे एक मिनिट ताफ इसको पोलने देंगे फिर आपको बताएंगे ए देखों एक मिनिट में कांदा का कलर बद्दी हो गया अभी इसमें सब मसाले दालेंगे पटाफट पहले आद्रक लसन दालेंगे इसको भूनेंगे आद्रक लसन भूनके हो गया अभी पूरे मसाले दालेंगे अभी इसमें टामाटा की पूरी दालेंगे इतने अच्छी खुदबवारी पस्कलास यह मूँ गयना बहुत फायदे शाराया है हर डाक्टर किसी भी डाक्टर को पूछो डाक्टर को पूछो इसको विटामिन नहीं है केल्सियम नहीं है उसने यह सोया बिन भी खाना और यह म देखो देखो पांच मिनुट में मसाला भून किये तयार है सब अभी यह मूंग दालेंगे इससे भूंगे ना रात में भीगाने का और फिर शाम में उसको रूटा गए के पकाने लेने का इसको तेल कांदे में कल बताऊंगे आज सालन बताई अभी उसमें एक गलस पानी अभी इसको धक्कन रखके इसको एक सिटी लेंगे अब सुबा यह मूं गया आज भीगाने का दूसरे दिन रूट आए ना रूट आ गये कैया करने का हाद भीगाने का और कर रात में उसको पतले कपरे में कॉटन के बान के रखने का और दुसरी सुबा उठके पानी के साथ उसको इतना इतना खाएंगे ना केल्शियम, ताकत, एकदम फस्कलास, सब बीमारी दूर एकदम भूत अच्छा लगता है डॉक्टर लोग कुछ बोलते हैं मैं आपको बता रही, आप सालन खाओ ऐसा बना के तेल कांदे में खाओ हाँ, सालन खाओ वैसा खाओ, नियार पेट अच्छा बहुत अच्छा लगता है, अभी हम इसको ढखतन लगाएंगे और एक सीटी लेंगे, क्योंकि भीगेले मुँग है सीटी निकाले अभी हाँ, दो सीटी लिए हाँ एक दम पूल पकाने कर नहीं इसको अधे देखे, सालन कैसा पक्के तयार है अब यह हम इसको सब कर रहे, आपको बता रहे हरे मुँगा सालन बनके तयार है ऐसा बनाओ खाओ ये मूह बहुत फाइदे सार रहते हैं तो ऐसा बनाओ खाओ आपको अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे सब्सक्राइब करो लाइक करो शेयर करो प्ली